ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकॉन को दोबाना मत भूलें असलाम अलेकुम जी मैं हुताहिरा रुबाब बाई परफेशन, I am a clinical psychologist रॉर्जश हम बात करने वाले एक बहुत ही एहम टॉपिक के उपर इसके बारे मेरे वेवर्स आकर बहुत जदा कम्प्लेइन करते हैं मुझसे और मैं देखती हूँ बहुत सारे क्लाइन्स का यह मसला है जी हम बात करेंगे sexual dissatisfaction के उपर और हम sexual satisfaction को यानी intimacy के तालुक को किस तरह से बढ़ा सकते हैं वो क्या tips and tricks होंगे इसके पर हम बात करेंगे पाकिस्तान के top doctors के साथ appointment book करें वो भी patient feedback देखते हुए लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े doctor network का फाइदा उठाएं और आज ही ओला डॉक एप डाउनलोड करें ओला डॉक डॉक्टर का appointment आसानी से सबसे पहले तो हमें जो एक चीज़ समझने की जुरुत है वो यह है कि basically हम यह देखते हैं कि marital dissatisfaction जो है पहले लोग आपस में husband अभी बहुत खुश होते थे मगर आप यह dissatisfaction बहुत ऊपर चली गी हुई है जिसकी एक बहुत prominent वज़ा जो है dissatisfaction की वो sexually satisfied ना होना है अपने husband या wife के साथ जो है यह बहुत ही common reported है उसकी दो तीन वज़ुहाद जो है एक तो observation में भी आई हैं और मेरी clients भी आके जो है रिपोर्ट कर रहे होते हैं communication नहीं है partners की आपस में यह नहीं husband और wife की आपस में वो communication वो intimacy level नहीं है जो के होना चाहिए यह husband और wife का तालुक एक लिबास का तालुक है आपका शोहर और आपकी बीवी आपके लिए लिबास है और इस लिबास से आपको करीब कोई चीज नहीं होती but unfortunately हम इस relationship की अहमियत को क्योंके समझ नहीं पाते हैं इसको उतना importance नहीं देते हैं यह हमें लगता है कि यह वो relationship है जहां पर आपको कुछ जो है limitations में रहना है या वहां पर openly बात नहीं करनी खुल के बात नहीं करनी यह एक अजीब सी science है यहां पर लोग समझते हैं असूलन तो यह relationship ऐसा है जहां पर आप कोई भी बात कर सकते हैं किसी भी किसम की बात होनी च बहुत सरी बातें खुल के इस स्लिए Gonzalez कर पाते कि उनको लगता है कि अपनी मेरे बारे में क्या सोचे की इसी तरह से वाइफ हभ सबाने क्ली फॉहर På called 就是 liking के लोग बड़े अराम से मैं देखती हूं कि लोग boyfriend और girlfriend के साथ बड़े अराम से कर लेते हैं किसी और के साथ बड़े अराम से हो जाती है मगर जहां करने की जरूरत होती है वहाँ पे वो बातें वो openness नहीं आपाती है यहां पे एक्चुली होनी चाहिए यह हमारी society का एक बहुत बड़ा dilemma है और एक बहुत negative side है हमारी society की इसके इलावा जो एक चीज बहुत सदा observe की कही है जब मैं देखती हूं वो है emotional attachment husband wife दोनों साथ रह रहे हैं एक relationship में बंदे हुए हैं एक religious एक legal तालुक और एक social bond उनका बना हुआ है मगर emotional bonding जो है वो बहुत सदा missing नजर आती है दोनों का अपस में कोई वो उस तरह से प्यार और महबद वाली चीजें जो है वो निजर नहीं आ पा रही होती जिसकी वजह से तालुक जो है ना तो उसको उतना enjoy किया जाता है ना ही उसको उतना cherish किया जाता है और फिर dissatisfaction automatically बहुत उपर चली जाती है बहुत सारे time के उपर हम जैसे मैं अक्सर यह बात करती हूं कि sexual जो आपकी activities होती है या sexual relationship जो होता है यह पूरे relationship का सिरफ 20% होता है मगर अगर यह पूरी तरह से fulfill ना हुआ हो अगर इसकी satisfaction अच्छी ना हो तो फिर यह 100% बन दाता है यानि 20% का effect जो है आपके पूरे relationship को खराब कर देता है extra marital relationships की एक बहुत बड़ी वज़ा बहुत बड़ी वज़ा जो है वो observe की गई है कि sexual dissatisfaction जो है वो बहुत ज्यादा है basically और दूसरी एक चीज जो है मैंने observe की है कि औरतें जो होती है वो अपने behaviors में बहुत ज़्यादा रिज़र्ड होती है हमारी society का अल्मिया यह है कि औरतों ने बहुत ज़्यादा अपने आपको professionally grow कर लिया है मगर उनको espousal कौन कौन से behaviors जो है अपने साथ लेके चलना चाहिए उनका family institution जो है यानि घर की life choice जो हर के साथ उसका तालुक जाए उसके उपर हमारी society में इतना ज़दा इंवेस्ट नहीं किया जाता है और उनकी training नहीं होती और इसी तरह से सेम मर्दों के साथ होता है जो हम बड़ी तरगी बात देते हैं जो हनको अच्छा कमाना चाहिए उनका एक अच्छा status होना चाहिए उनको मर्दों की तरह behaved करना चाहिए मगर हम उनको यह नहीं सिखाते कि उन्होंने अपनी बीवी के साथ किस तरह से behavior करना है किस तरह से उसको cater करना है, किस तरह से उसको ले के चलना है, किस तरह से उससे बात करनी है किस तरह से emotional opening होनी चाहिए, यनि एक दूसरे से बात चीत और तालुक कैसे बनाना है यह दोनों ही husband और wife दोनों की training हमारी society में मजूद ही नहीं है जिसकी वज़ा से बहुत सारे problems जो हैं, वो तालुकात में देखे जाते हैं एक दूसरे की शकल देखने तक कि even noble कई दफा आजाती कि लोग नहीं बरदाश्ट करते एक दूसरे को कई दफा दो लोग एक जगह के उपर रह रहे हैं एक ही घर में रह रहे होते हैं मगर उनका कोई physical connection नहीं होता कोई emotional connection नहीं होता बात्चीत सिरफ इतनी होती है कि रह रहे हैं साथ और यह बहुत common जो है वो हो रहा है क्योंकि लोगों को यह लगता है कि ठीक है wife जो है wife तो है वो बच्चों को अच्छा cater करती है वो अच्छा घर को manage करती है अब उसके साथ कता तालुकी जो है वो नहीं कर सकते हैं क्योंकि बाकी सारी चीज़ें जो हम manage करें मगर वो एक bond जो है वो emotional bond जिसको हम कहते हैं कि intimacy वाली चीज़ें जो है और इसके इलावा जो sexual दोनों का relationship है वो उतना अच्छा नहीं और उसकी विड़ा से extra marital relationship समें बहुत ज़्यादा बाहर निज़रा आना शुरू हो जाते हैं on the other hand हम देखते हैं बीवियां क्योंकि जब घर संभाल ली होती हैं अगर वो working हों काम कर रही होती है और बच्चे अगर हैं एक दो तो फिर उनको भी manage कर रही होती हैं जिसकी विड़ा से उतनी ज़्यादा शुरू हो जाता है इस point के उपर मैं यह बहुत ज़्यादा यह समझती हूं कि हमारी society में एक तो बच्चे और बच्चियों की जो यह training होना बहुत जरूरी है कि उन्होंने अपनी marital life जो है वो किस तरह से गुजारने हैं उन्होंने अपने husband और अपनी बीवी के साथ अपन बहुत सरे psychological problems जैसे depression, anxiety हो जाती है, sometimes hormonal imbalance इतना ज्यादा हो जाता है कि sexual drive लोगों की बहुत कम हो जाती है, उनकी sexual dissatisfaction बहुत ज़्यादा होना शुरू हो जाती है, उनको loss of pleasure जो है वो यानि pleasure उनको उस तरह से मजा नहीं आ रहा हो था चीज़ों का जैसे कि पहले enjoy कर रहे होत बहुत ज़्यादा होना शुरू हो जाती है, एक बड़ी important चीज जो है, जो मेरे clients आके मुझे खुद कहते हैं कि मैडम हम किस तरह से किसी भी इनसान के साथ अपना relationship बना सकते हैं, जब कि उस खास लम्हें के इलावा जब कभी भी हम उस बंदे से बात करें तो वो abusive हो, वो अच्छा गलोच करें या वो अच्छे तरीके से हमारे से emotionally connect ना करें तो हम किस तरह से सिर्फ जो है, बैड के उपर उसके साथ अच्छा relationship बनाया जा सकता है, यह अकसर फीमेल्स यह वली एक बात जो अकसर फीमेल्स आकर रिपोर्ट करते हैं, कि शोहर जो हैं वो क्योंके connect कर पा रहे हो तरो वो उमीद करते हैं कि बैड में जो हैं उनकी वाइफ जो उनके साथ एक अच्छा और intimate जो है, वो relationship बना सके, यह तो वो कुछ चंद चीज़े हैं जो मेरी अपनी observation में मेरी अपने clients आके जो है report करते हैं और देखने में आती हैं, research इस चीज़ को support करती है, यह अपना life partner जो आपका husband है, आपकी wife उसके पर invest करने का मतलब यह है कि एक सही partner चूज कीजिए, जिससे सिरफ ना सिरफ आपकी sexual compatibility हो, उसके साथ आपकी mental compatibility का होना बहुत बहुत जरूरी है, यह इमोशनल connection होना चाहिए, एक सही इंसान का अपनी जिंदगी में चनाओ जो है वो कीजिए, अगर आप शोहर अपने लिए देख रहे हैं, अगर आप अपने लिए बीवी चूज करना चाहरे हैं, तो दोनों सूरतों में यह जरूर ख्यार लखिए कि आपको किस तरह का शोहर चाहिए और किस तरह की बीवी जो है, वो आपको चाहिए, पहली चीज़ यह दूसरी चीज जो important है वो यह है कि अपने husband और wife का relationship जो होता है बहुत important होता है कि इसमें emotions ज्यादा involved होते हैं मगर वो emotions जो हैं जजबाद जो हैं exercise कम करते हैं उनका इजहार कम करते हैं बीवियां भी और शोहर भी अपने emotions के जो है वो इजहार अपने partner के साथ करने की कोशिश कीजिए ताके आपका उसके साथ एक intimacy वाला तालुक जो है एक जजबाती तालुक जो है वो बेहतर होगा तो automatically आपका जो है bad relationship जो है वो उसके पर असर पड़ेगा और वो भी बहुत बेहतर जो है वो होना शुरू चोटे-चोटे चुटकले चोटे-चोटे मजाख चोटे-चोटे expressions जो है एक दूसरे को एक दूसरे को messages करना महबद भरे messages करना हाल चाल एक दूसरे का पूछना connected रहना बहुत-बहुत जरूरी जो है वो है यह अपने अंदर चीज पैदा करने की कोशिश कीजिए दूसरी एक चीज जो है आप इसकी बातचीत खुल के बातचीत कीजिए एक दूसरे से और जजज्मेंटल ना हूँ जज्मेंटल होने का मतलब यह है कि अगर आपका शोहर आपसे खुल के अपनी किसी ऐसी ख्वाहिश का इजहार कर रहा है जो वो किसी और से नहीं कर सकता तो उसको इसको सुनिये गवर से और इसको इजट कीजिए बजाए इसके कि आप उसके और हसे या आप जीबहुरी पिसम के फेशल एक्स्परेशन दें और फिर आप स्ट्रेट अवे जो है वो उसको ना कर दें किसी भी चीज़ के लिए उसको सुने और इसको रिस्पेक्ट करें हां और उसके साथ आप अपने अंदर यह एक रवया पैदा कर सकते हैं कि आप उसको यह कह सकते हैं, करके देखते हैं, कैसा होता है, हो सकता है वो चीज़ आपको अच्छी लगे, वो एक्शन आपको अच्छा लगे, वो एक्टिविटी आपको अच्छा लगे, और हो सकता है वो तीसरी एक बहुत important चीज जो है, वो मैं अक्सर देखने में आती हूं कि हमारे यहां पे लोगों को basically कुछ चीजों का जो है, वो idea ही नहीं होता कि उन्होंने अपने partner के साथ, अपनी बीवी के साथ जो है, अपना तालुक बेहतर कैसे बनाना है, एक चीज होती है for play, जिसको आ आदमियों के लिए of course थोड़ा सा हमारी society में मुश्किल है अपने emotions को express करना क्योंकि उनकी training इस चीज के उपर नहीं है, और तो उनके लिए चोटी चोटी चीज हैं जैसे आपकी smell है, आपका लिबास है, आपके सफाई और सुत्राई है, इसके इलावा आप किस तरह से अप यह बहुत बहुत important होता है, अगर आप यह अपनी female partner के साथ यह अपनी wife के साथ अगर आप यह चीज़ें नहीं कर रहे हैं, तो फिर आप अपनी wife के साथ वो जो एक intimate तालुक होता है, बहुत अच्छा enjoy करने वाला तालुक होता है, वो बनाने में आपको बहुत ज़्यादा four play करें, उसके साथ बहुता कनारी करें, उसको hug करें, और फिर जो है, अच्छे अच्छे उसके साथ बातचीत कीजिए, फिर आप उसके साथ connect करें, ताकि चीज़ें बहुत ज़्यादा हो जाएं, सबसे important चीज़ है कि अपनी सफाई सुतराई का बहुत ज़्यादा क्या, कि वो अपनी सफाई सुतराई का बिल्कुल ख्याल नहीं रखती है, अपने ओपर देहान नहीं देती हैं, जब बच्चे आ जाते हैं तो यह जीज़ ज़्यादा बढ़ जाती है, सबसे ज़्यादा अपनी सफाई सुतराई का ख्यार लखें, अपने आप पे खुश्भू होती है, इसका बहुत भड़ा कनेक्शन होता है आपको एक दूसरे के साथ सेक्शली इंवाल्फ करने में, सो अच्छी खुश्भू का इस्तमाल कीजिए, फोर पले बहुत इंपोर्टन्ट है, और तों को अपने साथ चलाने के लिए, उनको अपने साथ लेके चलने के दूसरी एक जो चीज है, बहुत ज़्यदा उब्जर्फ की कही है, इंटरनेशनली मैंने देखा है, मैं वहाँ पे अपने क्लाइंट के साथ जब सेशन कर रही होती है, तो अब्जर्वेशन में यह चीज़ें जो हैं, अक्सर यह देखा गया है, कि हमारे यहाँ पे जैसे ह जो है, सेक्शल इंटरकोर्स जो है, यह सेक्शल अक्टिवटी खतम होती है, तो फटा फट हमारे यहाँ पे लोग जो हैं बेड से उठके भागने की कोशिश करते हैं, जबके यह वो टाइम होता है जिसमें आप जो है, अपने पार्टनर के साथ बहुत ज़्यदा उसके साथ लेटे रहें, उसके साथ बात चीत करें, उसके साथ हसी मजाग करें, चेड़ खानीयां थोड़ी बहुत करें, ताकि आपकी चीज़ें बेहतर हो सके और फिर आप उटना चाहते हैं, तो फिर आप उटके जो भी अगले चीज़ आप करना चाहरे हैं, वो गुजारिश करें इस तालुक की तो फिर कोशिश किया करें कि कभी भी ज्यादा टाइम येस में ही जवाब होना चाहिए बिकास बहुत सारे टाइम पर मैंने अब्जाव किया है क्लाइंस यहां पर आके रिपोर्ट करते हैं कि फीमेल जो हैं कभी भी हां नहीं करते हैं जिसकी वज़ा से आदमी को इंबैरस्मेंट भी होती है और फिर उस तालुक में जाना भी नहीं चाहरा होता है उसको यही लगा रहता है कि शायद इस दफ़ा भी जाओंगा तो नहीं होगी तो आपका तालुक एक दूसरे के साथ ऐसा तालुक है दुनिया में किसी और के साथ ऐसा तालुक नहीं किसी इंसान का हो सकता है सिरफ husband और wife का ही तालुक हो सकता है जब आपका शोहर आपसे किसी चीज की फर्माईश करे, रिक्वेस्ट करे, खास तोर पर ये बैड वली अक्टिविटीज जो है, या बैड में एक अच्छे तालुक ही, तो फिर उसको येस करें, उसका साथ दें, उसको सपोर्ट करें, एक दूसरे के लिए, खास तोर पर एक बुड़े हो गए हो, लगता है आप बुड़े हो गए हैं, आप वो पहले वाली बात नहीं रही, और ना ही, और इस तरह से ना ही तुम कोई एक्टिव मेरे साथ जो सपोर्ट ही नहीं करती हो, तुम बिलकुल एक सुस्त बंदे की तरह लेटी रहती हो, कोई हिल जूली नह करती है, ऐसे लगता है, जैसे यह सिर्फ मेरी जिम्मेदारी, इस तरह के लिफाज जब आप एक दूसरे के लिए इस्तमाल करते हैं, तो ये इस्तमाल कीजिए, हुमिलेटिंग वर्ड्स मात इस्तमाल कीजिए, उमीद करती हूं कि मेरी ये वीडियो आप लोगो कुछ बेहतर करने के लिए, आप से फिर मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक पर बात करेंगे, तब तक के लिए लाहाफिज झाल झाल झाल